नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे लेटेस्ट यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ONGC के वैकेंसी के बारे में, Oil and Natural Gas Corporation Limited. Guys, यहाँ पर जो है तो ONGC का notification जारी कर दिया गया है, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। यहाँ पर गाइस जो है तो ग्रेजुएट ट्रेनिंग इंजीनियर की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। यहाँ पर इसका एडवर्टाइज नंबर है थ्री आब्लिक दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पर गाइस जो है तो बहुत अच्छी सैलरी रखी गई है। सो गाइस पूरी notification के बारे में डिटेल से बताऊंगी क्या सैलरी है, क्या एज लिमिट है। सो बने रहिए आप वीडियो के आखिरी तक। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। सो चलिए स्टार्ट कर लेती हूँ। यहाँ पर गाइस जो है तो पहले यहाँ पर जो है तो AEE की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है, जिसमें जो है तो कमेंटिंग मैकेनिकल वाले यहाँ पर कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन यहाँ पर गाइस जो है तो ग्रेजुएट डिग्री है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट के साथ अगर आप पास आउट है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है तो गेट सब्जेक्ट मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पर रखा गया है। यहाँ पर जो है तो टोटल सिक्स वैकेंसी आई है, जिसमें जनरल के लिए टू है, ओबीसी के लिए थ्री है, एससी के लिए वन है, एसटी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, ईडब्ल्यूएस के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर AEE की वैकेंसी यहाँ पर जो है तो आई हुई है, जिसमें यहाँ पर जो है तो पेट्रोलियम की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। ग्रेजुएट डिग्री है आपके पास petroleum engineering with sixty percent के साथ अगर आप पास आउट हो तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर पीई की वैकेंसी पेट्रोलियम इंजीनियरिंग की यहाँ पर जो है तो ग्रेड सब्जेक्ट रखा गया है। वन वैकेंसी है जो कि जनरल कैटेगरी के लिए रखी गई है। सिविल में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें graduate degree in civil engineering आपके पास है, फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल एटीन वैकेंसी है, जनरल के लिए एट है, ओबीसी के लिए फोर है, एससी के लिए थ्री है, एसटी के लिए वन है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए टू वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। नेक्स्ट गाइस हम यहाँ पर बात करेंगे जो ड्रिलिंग की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। मैकेनिकल में ग्रेजुएट डिग्री है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट के साथ अगर आप पास आउट है। यहाँ पर जो है तो टोटल ट्वेंटी एट वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी आई है, graduate degree in electrical engineering में है विद सिक्सटी परसेंट के साथ अगर आप दोस्तों पास हैं तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ब्रांचेस यहाँ पर eligible है। टोटल यहाँ पर जो है तो फोर्टी वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। यहाँ पर गाइस आप कैटेगरीज वाइज देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स वैकेंसी यहाँ पर जो है तो आई हुई है। यहाँ पर जो है तो graduate degree in electronics engineering है, सिक्सटी परसेंट है आपके पास। यहाँ पर जो है तो टेलीकॉम इंजीनियरिंग भी ब्रांचेस eligible है, ई एंड टी वी यहाँ पर जो है तो eligible है। एंड यहाँ पर guys physics with electronics candidate यहाँ पर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर गाइस जो है तो टोटल फाइव वैकेंसी रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें ग्रेजुएट डिग्री इन इंस्ट्रूमेंटेशन है, सिक्सटी परसेंट से अगर आप पास आउट हैं तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है तो टोटल थर्टी टू वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर देख लेती हूँ मैकेनिकल की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है दोस्तों, जिसमें यहाँ पर graduate degree in mechanical engineering है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल थर्टी थर्टी थ्री वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर जो है तो पेट्रोलियम मैकेनिकल में आई हुई है, जिसमें यहाँ पर जो है तो टोटल फिफ्टीन वैकेंसी रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर प्रोडक्शन केमिकल में आई हुई है, जिसमें आपके पास ग्रेजुएशन है प्रोडक्शन केमिकल में, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल सिक्सटीन वैकेंसी आई हुई है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर हम देख लेते हैं, यहाँ पर जो है तो इन्वायरमेंट में भी आई हुई है एंड यहाँ पर जो है तो रिजर्व में वैकेंसी यहाँ पर जो है तो आई हुई है। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस जो है तो आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर ब्रांचेस eligible हैं। केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, पेट्रोलियम इंजीनियरिंग है, के यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग वाले ब्रांचेस eligible हैं एंड पेट्रोलियम इंजीनियरिंग वाले भी कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर केमिक्स में आई हुई है, जिसमें यहाँ जो, जो है तो केमिस्ट्री है, पोस्ट ग्रेजुएशन आप किए हैं, सिक्सटी परसेंट साथ अगर आप पास आउट हैं तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर फोर्टीन वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। यहाँ पर जियोलॉजिक्स में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री जियोलॉजी में है, सिक्सटी परसेंट साथ अगर आप पास आउट है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर देख लेते हैं M S C M tech है पेट्रोलियम में, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। M S C M tech है पेट्रोलियम जियोलॉजी में एंड यहाँ पर जियोलॉजिकल टेक्नोलॉजी में है, सिक्सटी परसेंट के साथ अगर आप पास आउट गए तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर नाइनटीन वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर जो है तो जियो फिजिक्स में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें यहाँ पर जो है तो टोटल ट्वेंटी फोर वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है। अगर आप फिजिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स किए हैं, यहाँ पर जो है तो जियो जियो फिजिकल टेक्नोलॉजी में है, सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा अगर आप पास आउट है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो है तो जियो फिजिक्स में वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे ब्रांचेस eligible है। नेक्स्ट यहाँ पर ट्रांसपोर्ट ऑफिसर में भी वैकेंसी यहाँ पर रखी गई है, जिसमें ग्रेजुएट डिग्री है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा अगर आप पास आउट है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो है तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग की यहाँ पर ब्रांचेस eligible हैं, जिसमें यहाँ पर एट वैकेंसी रखी गई है। अगर गाइस मैं टोटल की बात करूँ तो यहाँ पर टोटल वैकेंसी तीन सौ नौ टोटल वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस आपको जो है तो कैटेगरीज वाइज दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे एज लिमिट की, तो यहाँ पर जो है तो जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर थर्टी इयर्स एज लिमिट रखी गई है एंड AEE के लिए यहाँ पर ट्वेंटी एट ईयर्स। नेक्स्ट यहाँ पर ओबीसी के लिए थर्टी थ्री एंड यहाँ पर AEE के लिए यहाँ पर थर्टी वन वैकेंसी रखी गई है। एस सी एस टी के लिए एज लिमिट जो रखी गई है थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है एंड यहाँ पर जो है तो P W B D candidate के लिए फोर्टी ईयर्स यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है। यहाँ पर S C S T O B C candidate के लिए यहाँ पर गाइस जो है तो एज में छूट मिल जाएगी।
नेक्स्ट यहाँ पर गाइस जो है तो सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करूँ तो यहाँ पर जो है तो गेट 2021 यहाँ पर गाइस जो है तो गेट के साथ यहाँ पर जोड़ा हुआ है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कितने का इंटरव्यू रहेगा आपका, जितने कितने का गेट परसेंटेज रहेगा। यहाँ पर फॉर्म फिल करने की जो स्टार्टिंग डेट रखी गई है ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। एंड लास्ट डेट की बात करूँ तो एक नवंबर से पहले आप जो है तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर जो है तो आप देख सकते हैं वेटेड ऑफ गेट 2021 का स्कोर 60 परसेंट यहाँ पर रखा गया है एंड क्वालिफिकेशन यहाँ पर 25 रहेगा एंड इंटरव्यू आपसे लिया जाएगा 15 मार्क्स का, यानी 100 मार्क्स का यहाँ पर जो है तो आपसे लिया जाएगा। सो गाइस यहाँ पर जो है तो मिनिमम यहाँ पर 40, इसके बाद गाइस जो है तो बता दूँ मेरिट लिस्ट यहाँ पर बनेगी, उसके बाद जो है तो इंटरव्यू रह जाएगा एंड यहाँ पर जो है तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ी की बात करूँ तो general E W S O B C category के लिए 300 रखी गई है and S C S T P W D candidate के लिए यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखी गई है। सो गाइस इसके अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी सारी डिस्कस कर ली है दोस्तों। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर लेना। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and listening.